महेंद्र सिंह धोनी के रिटायरमेंट को लेकर लगातार बातें चल रही हैं। कई दफा बोला गया कि धोनी अब रिटायरमेंट लेंगे, धोनी अगले साल ले लेंगे, 2020 उनका आखिरी टेस्ट, आखिरी क्रिकेट करियर होगा टीम का। लेकिन ये नंबर सात का जो प्लेयर है महेंद्र सिंह धोनी, इनको जितना भी बोला जाए, इनकी तारीफ जितनी की जाए कम होती है, क्योंकि अगर क्रिकेट के एंगल से देखें तो महेंद्र सिंह धोनी ने कई ट्रॉफीज टीम इंडिया को दिलाया है, विदेश में जीतना भी सिखाया है, जो दादा की रीत चलती आ रही थी। इसके बीच में काफ़ी विराट ने जब दादा के दादा को लेकर कहा था कि विदेश में हमने जीतना दादा से सीखा है, तो सुनील गावस्कर भी इस पर भड़क गए, नमक छिड़क दिया गंभीर ने। गंभीर ने भी कह दिया कि विराट कोहली बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन धोनी की रिटायरमेंट धोनी की रिटायरमेंट एक बहुत बड़ा मसला हो गया अब टीम के लिए, क्योंकि ये मसला सुलझ ही नहीं रहा है। ना ही धोनी टीम में आ रहे हैं, ना ही धोनी खेलना चाह रहे हैं और ना ही रिटायरमेंट ले रहे हैं। और इस बीच में bcci कहीं ना कहीं इस सोच में डूबा है कि धोनी या तो वापस आए या तो अगर जा रहे हैं तो ऐलान ही कर दें। लेकिन अब इसी बीच जब ravi shashtri जो टीम इंडिया के हेड कोच हैं, फिलहाल उनकी खुशी का ठिकाना नहीं है। जिस तरीके से टीम लगातार जीत दर्ज कर रही है, ravi shashtri खुशी से झूम उठे हैं। और दूसरी तरफ देखा जाए तो जो bcci के अध्यक्ष हैं और पूर्व भारतीय कप्तान हैं सौरव गांगुली दादा, उनकी खुशी का भी कोई ठिकाना नहीं, क्योंकि उनके अध्यक्षता के अंदर पहली बार भारत ने डे नाइट टेस्ट मैच जीता था और वो भी बांग्लादेश के खिलाफ। हमने आउट किया दो जीरो से सीरीज पे कब्जा किया। लेकिन अब जब दोनों ने बयान दिया है धोनी को लेकर, तो आप देखिए कि दोनों के बयान कैसे आपस में मिल रहे हैं। गांगुली का कहना है कि धोनी चैंपियन है और उनका रिटायरमेंट किसी से छुपा नहीं है, जो होगा सब सामने हो जाएगा। उधर ravi shashtri कहते हैं कि आईपीएल आने दीजिए, आईपीएल जब धोनी खेलेंगे तो खुद पता चल जाएगा कि वो रेडी है कि नहीं, माइंडसेट उनका तैयार है कि नहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए। अब दोनों के बयान को आप हटाकर देखें, महेंद्र सिंह धोनी का बयान, तो वो कहते हैं कि जनवरी तक मत पूछिए, मैं तैयार हूं कि नहीं ये मैं जनवरी के बाद बताऊंगा। फिलहाल चलिए, जब चार पांच महीने से हम इंतजार कर ही रहे हैं धोनी का, तो फिर दो तीन महीने और कर लेंगे। लेकिन जब दोनों के बयान को आप देखिए, ये वही दो क्रिकेटर हैं भारत के पूर्व जिनके सुर आपस में नहीं मिलते, जिनको लेकर काफी ज्यादा बातें चली। लेकिन अगर आप देखें अब तो दोनों की बयान धोनी को लेकर सेम है। और एक इवेंट में पूछा भी गया गांगुली से कि शास्त्री ने ऐसा ऐसा कहा है धोनी के लिए, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, वो सही कह रहे हैं, उनका अपना एक नजरिया है, यहाँ मैंने एक बयान दिया है तो वो भी उनका अपना एक नजरिया है। लेकिन अब दोनों के बयान मिल रहे हैं देखिए। और आज इस पर बात करते हैं हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी के साथ। ravi shashtri टीम इंडिया के हेड कोच, जब दादा bcci के अध्यक्ष बने थे सर, उस वक्त बोला गया था कि दादा ने कहा था कि हेड कोच कहीं ना कहीं मैनेजमेंट में का हिस्सा नहीं थे, वो बैठक में शामिल नहीं होते थे। शायद वो टीम के कप्तान और टीम के उपकप्तान, वाइस कैप्टन रोहित और विराट, इन्हीं दोनों को हमेशा दादा के साथ देखा गया।
हम्म।
आज तक नहीं देखा गया कि bcci के दफ्तर में, bcci के ऑफिस में कभी ravi shashtri गांगुली के साथ बैठकर मीटिंग कर रहे हों।
हम्म।
लेकिन अगर धोनी के रिटायरमेंट के सवाल को उठाया जाए, जब धोनी ने कहा कि जनवरी तक मुझसे मत पूछिए, जब वो मुंबई के एक इवेंट में गए थे, उसी में उससे पहले ravi shashtri का बयान आया था, गांगुली का बयान आया था, दोनों ने एक दूसरे के बयान का समर्थन किया, सपोर्ट।
बिल्कुल।
ये बात कहां तक आपको लग रहा है, क्या क्रिकेट में अब क्या होने वाला है?
देखिए बिल्कुल, और एक समझ आपस में अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। देखिए दो महत्वपूर्ण पद हैं, एक अध्यक्ष हैं, एक कोच हैं, और दोनों की अगर बा- जो है सहमति चीज़ों को लेकर बनती है तो ये इंडियन क्रिकेट के लिए बहुत पॉजिटिव है।
जी।
वहीं अगर दोनों का आपस में तकरार रहती है, दोनों के आपस में जो है टकराहट देखने को मिलती रहती है, तो ये बाकी आने वाले दिनों के लिए ख़तरनाक हो सकता है।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर जो सफलताएँ हैं वो तमाम चीज़ों को ख़त्म कर देती है। और जिस तरह से आपने सही कहा कि पहले एक दूसरे के सुर आ, आपस में नहीं मिला करते थे, बिल्कुल जो बातें चीज़ें हुआ करती थी वो भी एक अलग तरह से हुआ करती थी और तंजिया लहजे में हुआ करती थी।
जी हाँ।
लेकिन अभी देखिए कि दोनों के सुर जिस तरह गांगुली अ, और अ, शास्त्री ने धोनी को लेकर जो बातें कही हैं वो लगभग लगभग एक ही जैसी हैं, यानी कि अब जो है गांगुली भी यही अ, बात कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं शास्त्री वही बात कहते हुए नजर आ रहे हैं।
जी। नजर आ रहा है।
तो बिल्कुल ये अब एक जैसा नजर आ रहा है कि क्या अब जो है कोच और अध्यक्ष में अब जुगलबंदी बन गई है, क्या जो टीम इंडिया को आगे बढ़ाने की जो उन दोनों ने बीड़ा उठाया था क्या उसमें अब वो आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं? क्योंकि जिस तरह से बांग्लादेश के खिलाफ जो टेस्ट जीता डे नाइट, वो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट करके ज़रूर गया है।
हम्म।
क्योंकि ये अ, जिस भी अ, तरह से हम देखें तो हर तरह से कहीं ना कहीं स्वर्णिम है टीम इंडिया के लिए, स्वर्णिम है अ, जो क्रिकेट के जो मैनेजमेंट में बैठे हैं, चाहे वो क- कोच अ, शास्त्री हों, चाहे वो अध्यक्ष गांगुली हों, और चाहे कप्तान विराट कोहली हों, और चाहे तमाम जो टीम के प्लेयर्स हों, सबके लिए कहीं ना कहीं ऐतिहासिक मोमेंट था।
हम्म। हम्म।
और इससे कहीं ना कहीं दादा बहुत गदगद हुए।
हम्म।
दादा जो टेस्ट जीता उसके बाद भी कहीं ना कहीं बहुत खुश नजर आए। तो ये कहने का मतलब है कि अब सफलताएं जब मिलती हुई नजर आ रही हैं तो हो सकता है कि दादा और शास्त्री अपनी पुरानी चीज़ों को भूलकर एक साथ अब आगे बढ़ने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म। हम्म। अगर बात करें तो फिलहाल अभी अगर bcci के अंदर देखें तो bcci के जो चीफ सेलेक्टर है एमएसके प्रसाद, उन्होंने लास्ट टीम का ऐलान कर दिया वेस्ट इंडीज के साथ भारत का, उनका कार्यकाल समाप्त हो रहा है।
जी। बिल्कुल।
और जब बी एमएसके प्रसाद अपने पद से जब वो हटेंगे, इस्तीफा देंगे, तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो हमेशा देखा हमने कि गांगुली विराट से ही बात करते हैं या तो रोहित से बात करते हैं। और जब टीम के कोच, क्योंकि कहीं ना कहीं अनिल कुंबले जब टीम इंडिया के कोच थे तो कहा जाता है कि कोहली का ये कहना था कि ravi shashtri को कोच बनाया जाए, और उसके बाद ravi shashtri कोच बन गए।
जी। जी।
उस वक्त दादा ने कहा था कि टीम इंडिया को अनिल कुंबले से बेहतर कोच कभी नहीं मिलेगा। और जब शास्त्री टीम के कोच हुए, जब हम वर्ल्ड कप, मुझे याद है न्यूजीलैंड के साथ हम हारे थे, जब हम बाहर इंग्लैंड में खेल रहे थे, उस वक्त हार के बाद जब ravi shashtri ने मीडिया से बातचीत की, उन्होंने कहा था हम एक मैच तो हारे हैं, लगातार पांच मैच हमने जीता है और एक मैच हार गए।
जी।
उस वक्त भारत में कई बड़ा से बड़ा उनकी बातों को लेकर बोला गया था, कई दफा आलोचना हुई, कई दफा ट्रोल किया गया ravi shashtri को, क्योंकि आप सेमीफाइनल में हार गए थे हुजूर। लेकिन उसके बाद दादा ने भी वहां पे कहा था कि ये क्या बात होती है। लेकिन अब इसी बीच अगर आप देखें तो बैठक से जब वो अध्यक्ष बने थे उस वक्त भी दादा ने रजामंदी नहीं दी कि वो आके बैठे वहां पे। लेकिन अब जब दोनों को देखिए, कोलकाता टेस्ट में भी जब शेख हसीना मिलने आई थी, सारे वो क्रिकेटर से मिल रही थी, उस वक्त ravi shashtri सामने खड़े थे और दादा इस तरफ खड़े थे और दोनों हाथ मिला रहे थे।
जी।
ये सारी बातें अब ऐसा लग रहा है कि दोनों के बीच अब दोस्ती पनप रही है, क्योंकि रिजल्ट शास्त्री दे रहे हैं और दोनों ही खुश हैं अपने अपने पद पर बैठकर, दोनों ही टीम के ही बेहतर की भलाई बात करते हैं और दोनों ही अब खुश हैं।
देखिए बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, और सफलताएं ज़रूर बहुत सारी चीज़ों को बदल देती है और बिल्कुल जिस तरह शास्त्री और दादा के न, जो संबंध नज़र आ रहे हैं वो बेहतर नज़र आ रहे हैं।
जी।
और साथ में महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए दोनों कहीं ना कहीं आपस में तालमेल बैठाते हुए नज़र आ रहे हैं।
जी।
और जिस तरह की लगातार बातें चल रही थी कि दादा में और शास्त्री में जमेगी नहीं, कुछ दिनों के बाद ही मनमुटाव हो जाएगा, कुछ दिनों के बाद ही शायद अलगाव हो जाए, कोच से कोच पद छोड़ना पड़ जाए शायद शास्त्री को, ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बल्कि जो दादा हैं वो सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं शास्त्री को। तो बिल्कुल खुला हुआ मामला हो गया है कि अब क्रिकेट को बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं मिलकर काम करने की ज़रूरत है। इसमें दादा, शास्त्री और विराट कोहली यानी कि और जो तमाम जो प्लेयर्स हैं टीम इंडिया के, उनको साथ मिलकर मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म। जी।
उसके बाद जो न्यूजीलैंड टूर है खासकर उसके ऊपर बहुत निगाहें लोगों की, क्योंकि ये सब यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि चलिए छोटी मोटी टीमों से बहुत खेले, न्यूजीलैंड में जीत के दिखाइए आप तो माने। तो ये जो तमगा है, ये जो बात है, इसको किस किस तरह से टीम इंडिया लेती है, किस तरह से दादा इसके ऊपर काम करते हैं, किस तरह से कोच इसके ऊपर काम करते हैं, क्योंकि ये देखिए मिला जुला सबका इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन है। अगर सब लोग मिलजुल कर चीज़ें करेंगे तो जाहिर बात है कि न्यूजीलैंड को हम उसी घर में ज़रूर हरा कराएंगे।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने का इस पर। तो अब जब बात हम करें तो ravi shashtri और दादा दोनों का बयान धोनी के रिटायरमेंट को लेकर सेम है और धोनी का रिटायरमेंट एक ऐसा मसला है क्रिकेट के लिए, इंडियन क्रिकेट के लिए फिलहाल, जो कि बिल्कुल नहीं सुलझ रहा है और पेच दर पेच वो बढ़ता जा रहा है। लेकिन अब देखते हैं धोनी कब रिटायरमेंट लेंगे। लेकिन दोनों का बयान आप देखिए, दोनों का बयान सेम है और दोनों एक दूसरे का सपोर्ट कर रहे हैं। तो अब धोनी कहीं ना कहीं कारण बन गए हैं ravi shashtri और सौरव गांगुली के एक बयान का, एक समर्थन का, एक मेंटालिटी, जो सोच है दोनों की धोनी को लेकर वो सेम है। तो अब धोनी, हमें जरूर कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा कि धोनी कहीं ना कहीं अब जब कारण बन गया उनके रिटायरमेंट को लेकर भी जरूर हमें कमेंट बॉक्स में राय दीजिए कि क्या उन्हें रिटायरमेंट अभी लेनी चाहिए या नहीं और किस टूर के लिए उन्हें आना चाहिए, क्या न्यूजीलैंड टूर के लिए, क्योंकि वेस्ट इंडीज के लिए तो उन्होंने साफ मना कर दिया है। अब न्यूजीलैंड या फिर आईपीएल टी ट्वेंटी ट्वेंटी या फिर वर्ल्ड कप के लिए तभी हम डिसाइड करेंगे जब धोनी का परफॉर्मेंस आईपीएल में बेहतर होगा और या तो किसी डोमेस्टिक क्रिकेट में उनका कुछ बेहतर रोल होता है। तो आने वाला वक्त धोनी के लिए बेहद दिलचस्प है। फिलहाल के लिए दोनों, अगर हम दोनों ही दिग्गज की बात करें इंडियन क्रिकेट टीम के, ravi shashtri और सौरव गांगुली के, तो दोनों के सुर मिल रहे हैं, दोनों की बातें अब हो रही हैं और आने वाला वक्त अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या bcci के मैनेजमेंट में ravi shashtri शा, शामिल होंगे? क्या दादा के अपोजिट उनके उन, वो बैठेंगे? क्या हम देख पाएंगे वो नज़ारा? क्या दोनों के बीच बात होगी क्रिकेट को लेकर? कितना बेहतर होगा, क्योंकि दोनों का ही मोटो यही है कि इंडियन क्रिकेट का भलाई करें, इंडियन क्रिकेट को जितना जितना बेहतर हो सके उतना बेहतर बनाएं। तो फिलहाल लीजिए इजाजत, नमस्कार एंड टेक केयर। देखते रहिए next9sports।